नेक्स्ट ये देखो, ये स्क्वायर लूप है जिसके पास करंट फ्लो हो रहा है आई और वो एक करंट कैरिंग I one wire के पास रख दिया गया है। तो इस लूप में क्या और इस वायर में अट्रैक्शन होगा, रिपल्सन होगा कि क्या होगा? तो ऑब्वियसली ये जो ओरिजिनल क्वेश्चन है, एक्चुअली पहले बहुत प्राइम जेई एडवांस का क्वेश्चन है, बट ये नीट में भी इस टाइप का अब आने लगे हैं और जेई मेंस में तो आता ही है। तो ये यहाँ पर इनमें अट्रैक्शन होगा या रिपल्सन होगा तो क्या होगा, उस चीज़ को हम कैलकुलेट करना है। हालांकि इसका डिटेल हम लोग बहुत ज़्यादा दूसरे क्वेश्चन में कर चुके हैं, फिर भी एक बार यहाँ हम लोग कर लेते हैं। ऑब्वियसली देखो यहाँ पर अगर तुम देखोगे, यहाँ पर अगर देखोगे तो ये जो करंट कैरिंग वायर है ई, ये जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, तो इस लूप ऐसे रखा हुआ, स्क्वायर लूप है ऐसे रखा है, तो इसके प्लेन में अगर देखोगे यहाँ से आ, देखो एक अगर ये यहाँ से ये करंट कैरिंग I one है और यहाँ मैंने एक लूप रख दिया यार। अब लूप में करंट कैसे फ्लो हो रहा है उसका डायरेक्शन डिसाइड करेगा कि इसमें अट्रैक्शन होगा या रिपल्सन होगा। लूप में करंट क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है बच्चों, तो यहाँ से मैं क्लॉकवाइज एक करंट फ्लो करा दूँ। ऑब्वियसली अगर तुम जानते होगे, थोड़ा सा भी अगर पढ़े होगे तो इसको एक लाइन में कर लोगे, हालांकि मैं अभी इलोबरेट करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। इसमें करंट I one है और इसमें करंट जो भी है आई है, तो इस ये वाला जो ये और ये आपस में पैरेलल हो गए, तो इनमें एक अट्रैक्शन हो जाएगा, इनमें एक अट्रैक्शन हो जाएगा, वो मान लो एफ वन है, ठीक है, और इतना ही फोर्स इस वायर पे भी लगने लगेगा एफ वन, और ये इसमें और इस वाले में और इस वाले में जो कि करंट अपोजिट डायरेक्शन में है, इन दोनों में रिपल्सन हो जाएगा, उसको मैं एफ टू मान लेता हूं। हम सबको पता है कि दो करंट कैरिंग वायर अगर पैरेलल होते हैं और डायरेक्शन ऑफ करंट सेम होती है उसमें अट्रैक्शन होता है, और डायरेक्शन ऑफ करंट अपोजिट होती है, इसमें और इसमें अपोजिट करंट है तो रिपल्सन होता है। और इस वाले पे जो मान लो फोर्स इधर एफ थ्री लगेगा और इधर एफ फोर लगता है, और वो एक दूसरे से कैंसिल कर जाते हैं और रिजल्टेंट इनका इस वन इनका और इनका रिजल्टेंट जीरो मिल जाता है, नेट फोर्स जीरो है, ये कैंसिल कर जाते हैं। तो कुल मिला के ये जो यहाँ पर ये एफ वन पास में है तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होगा, और एफ टू दूर है तो मैग्नेटिक फील्ड वीक होगा। तो अगर यहाँ मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग है तो ये फोर्स नेट फोर्स क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। ऐसे नहीं समझ में आया, फिर से एक्सप्लेन करता हूँ इसको और ज़्यादा डिटेल में समझो। ए, मतलब ऐसे रिजल्ट अगर किए हो तो देख के ऐसे बता सकते हो। अब ये जो वायर है इसमें करंट फ्लो हो रही है तो ये मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा अपने इस बोर्ड के प्लेन में अंदर की डायरेक्शन में, ये समझना। ये कौन मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया बोलो, तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया है ये इस वायर ने मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया है।
इसको मैं आ, देखो अगर एक ये करंट कैरिंग I one है और ये यहाँ पर मैंने एक लूप रख दिया और इसमें करंट फ्लो हो रहा है कुछ ऐसे, एक तो तरीका वैसे था डायरेक्ट आपको रिजल्ट याद हो तो उसे लगा सकते हो, अगर नहीं तो फिर ये देखो ये जो ये वायर है ये current right hand thumb rule से देखोगे तो ये करंट बोर्ड के प्लेन में इधर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेगा। ये कौन मैग्नेटिक फील्ड बनाया है, ये वो मैग्नेटिक फील्ड बनाया है ये वायर I one जिसमें करंट I one थी, वो मैग्नेटिक फील्ड बनाया जो कि बोर्ड के प्लेन में इस साइड अंदर है और इस साइड बाहर आएगा। क्लियर है। अब इस यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड अंदर है और उसी में ले जाके मैं एक करंट कैरिंग लूप रख दिया, तो अगर मैं current carrying loop uniform field में रखता हूं तो नेट फोर्स जीरो होगा। तो क्या फील्ड यहाँ यूनिफॉर्म है? फील्ड यूनिफॉर्म नहीं है तो नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, ठीक है, और वो नेट फोर्स यहाँ पे जीरो नहीं होगा नॉन यूनिफॉर्म फील्ड में। तो अब नेट फोर्स जीरो नहीं होगा तो एक एक पे फोर्स देखते हैं। फोर्स कैसे देखते हैं, फोर्स की वैल्यू क्या होती है, B L sine theta. Vector form में अगर रखोगे करंट कैरिंग वायर पे तो ये आ जाएगा I L cross B, vector form में एल क्रॉस बी। एक करंट कैरिंग वायर अगर मैग्नेटिक फील्ड में है कंडक्टर तो उस पर फोर्स रखता है I L cross B. तो आई यहाँ से इसमें करंट ऐसे जा रहा आई और एल है तो एल क्रॉस बी, तो इस वाले पे बी अंदर है और एल इधर है तो एल क्रॉस बी, मतलब इस वाले पे जो फोर्स है वो ऊपर गया, उसको मैं दूसरे कलर से दिखा देता हूँ। इस वाले पे फोर्स मैं ना लेता हूँ एफ वन ऊपर लगा, कौन लगाया, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, और इतना ही इस वायर की वजह से इतना ही फोर्स इस वायर पे नीचे की डायरेक्शन में लगेगा एफ वन। चलो <clears throat> अब इस वाले पे फोर्स देखो, इस पे करंट नीचे आ रही है तो एल करंट नीचे आ रही तो एल गया नीचे और बी अंदर है तो L cross B, L cross B, तो या इस पे फोर्स इधर आ जाएगा, उसको मैं मान लेता हूं कुछ एफ टू, और इस पे यहां से इधर अपना करंट जा रही है तो एल क्रॉस बी, बी अंदर है और एल इधर है बोर्ड के प्लेन में, एल क्रॉस बी, तो एल क्रॉस बी इस पे फोर्स गया नीचे, तो इस पे जो फोर्स गया वो नीचे, वो मैं एफ थ्री डिनोट कर देता हूं, और इस पे करंट ऊपर जा रही है एल, करंट की डायरेक्शन में ये इनिशियल से फाइनल एल लेते हैं, जहां से करंट एंट्री करेगी और जहां से करंट बाहर जाएगी, तो ये एल और बी अंदर तो एल क्रॉस बी, तो कुल मिला के इस पे फोर्स इधर आ गया, उसको मैं एफ फोर देख देता हूँ। अब देखो फील्ड यहाँ पर वेरिएबल है, तो फील्ड अगर वेरिएबल है तो ये, ये जो लूप है, ये वाला जो लूप है इस पे, ये जो कन, ये लूप नहीं, ये जो कंडक्टर है इस पे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा, यहाँ पे ज़्यादा फील्ड होगा तो ज़्यादा फोर्स होगा, धीरे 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 फोर्स कुल घटता चला जाएगा, यहाँ पे फोर्स सबसे कम लगेगा, ऐसे कुछ फोर्स लगेगा इस पे।
ठीक है, ऐसा कुछ। और उसी तरह से इस पे ऐसा कुछ फोर्स लगेगा, ऐसा कुछ कम फोर्स, जीरो नहीं होगा, ऐसा कुछ। कुल मिला के अगर देखोगे इस वाले कंडक्टर पे, इस वाले कंडक्टर पे और इस वाले कंडक्टर पे अगर रिजल्टेंट देखोगे तो वो इक्वल एंड अपोजिट है, तो इक्वल एंड अपोजिट है तो वो क्या हो गए, कैंसिल हो गए। इसी कंडक्टर पे यहाँ ज्यादा फोर्स होगा, यहाँ कम फोर्स होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है यार। अब बात करते हैं इस वाले पे, तो फोर्स, अ, क्या होता है, फोर्स का यहाँ पे अगर कैलकुलेशन करोगे तो force acting per unit length mu naught I one I two और टू पाई और उनके बीच का सेपरेशन, यही फार्मूला लिखना है। बट हमें कैलकुलेट नहीं करना, हम दूसरे क्वेश्चन में कैलकुलेट किए हैं आपके लिए, बट हमें सिंपली अट्रैक्शन रिपेल्शन बताना है। तो ये जो फोर्स है, अब ये mu naught two pi I one I two और, आ, फोर्स, ये force acting per unit length है, बट अभी मुझे कंडक्टर पे निकालना है, तो अगर मैं ये वाला लगाऊंगा formula B L sine theta, B L sine theta अगर देखोगे तो यहाँ पर ये जो है कंडक्टर, इस वाले कंडक्टर पे मैग्नेटिक फील्ड बी ज़्यादा है और एल की वैल्यू सेम है यार, बी ज़्यादा एल की वैल्यू सेम है, तो ऑब्वियसली अगर तुम देखोगे तो फोर्स की वैल्यू एफ वन ज़्यादा होगा और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड वीक है तो एफ थ्री कम होगा, मतलब एफ वन की मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा एफ थ्री के मैग्नीट्यूड से, और एफ वन इस वायर को अट्रैक्ट कर रहा है और एफ थ्री इस वायर को रिपल कर रहा है, तो इस वायर पे आ, बेसिकली दो फोर्स लग जाएगा, एफ वन नीचे एफ टू नीचे, या यूं कहो इस लूप पे एफ वन ऊपर गया एफ थ्री नीचे गया। तो कुल मिला के अगर एक इसको जैसे रखोगे तो इस पे नेट फोर्स अंदर की तरफ लगेगा और इस पर भी नेट फोर्स अंदर की तरफ लगेगा, तो कुल मिला के इनमें हो गया अट्रैक्शन। तो आई होप कि अब ये कैलकुलेट हम लोग किए हैं यार, दूसरे क्वेश्चन दूसरा वीडियो देख लेना, उसमें हम लोग कैलकुलेट किए हैं। तो net attraction force toward the conductor. चलो एक।